पंद्रा जून दो पहर दो बजे गल्वान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडो अकेले नहीं थे दुश्मन सैनिकों ने गिर्पे पत्थनों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर धवा भोल दिया स्कॉर्ट थ्री का भार के शैत्र घुस पैटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मनों से सामना हुआ भो थे भूस खलं से गिरे पत्थर और चट्टा और फिर अंधेरा चा गया छे गंटे बाद जब लेटनेंट सिंग की आँख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बौचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी पिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीद हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी भाईचारे और भारत के लिए फौजी मेरे भाईचारे तुम जहां भी हो मैं तुम्हें ढोंड़ूंगा लेकिन हो सकता है कि लेटनेंट सिंग का स्क्वाड महा कैद हो एक टेंट लाल टेन की रोशनी में चमक रहा है ये तलाश शुरू करने के लिए एक अच्छी जगा हो सकती है उस चोटे से टेंट की तंग जगा में एक साइट टेबल, एश्ट्वे, एक जलती हुई सिगरेट और कुछ बक्सों के ऊपर गैस वाली लाल टेन रखी थी पर सबसे ज़रूरी था एक कैदी जो रसियों से बंधा हुआ था रवी लेफटेनेंट सिंग की टुकडी का सबसे कम उम्र का जवान, जिसे इतनी बुरी तरह पीटा गया, कि उसका चहरा काला और नीला पड़ गया उसमें शायद थोड़ा होश बाकी था सर, उन्होंने दुसरों को बंधी बना दिया रवी ने कहा रिपोर्ट बाद में फॉजी, पहले तुम्हें छुडाना होगा नहीं सर, दुसरों को आपकी मुझ से ज़ादा जरूत है मैं किसी को पीछे नहीं छोड़ता पॉजी लिफ्टनेंट सिंग, रवी के पैरों से रसी खोलने लगते है देर हो गए सर, पीछे देखे एक दुश्मन सिपाही टेंट में आता है और लिफ्टनेंट सिंग को पीछे से पकड़ लेता है टेंट में उनके बीच संघर्ष होता है और बगसे गिर जाते है बगसों पर रखी लाल टेन गिर कर टोट जाती है और उससे गैस निकलने की आवाज के साथ हवा में बगबू फैल जाती है रवी निकलो यहां से लेटनेंट सिंग रवी को खोलना चाहते है पर देखते हैं कि वो बेहोश है रवी कोई प्रतिक्रिया नहीं लेटनेंट सिंग लड़ रहे थे पर जवान तब तक बुरी तरह बेहोश हो गया था लेटनेंट सिंग उस जलते टेंट से बच निकले नहीं सर, दूसरों को आपकी मुझसे ज़्यादा ज़रूत है रवी की ये शब्द लेटनेंट सिंग के कानों ने गुंज रहे थे लगता है आज मुझे लेसी के उस पार जाना होगा लगता है लगता है आप्टीर मेलेपट स्च्णपन ऄिरूम ये लिजग सुच्च्ट मेलेड़ informação क्त विए ये सुच्छे लेकर redemption क्いजवत क्वाई वो हमेशा तो उन बॉडर्स के पीछे चिप कर लिए वो गाया वो बॉडर्स के खूएर्स के वाए वो बॉडर्स के अट है। झाल पर आईाने अब्राइटार और अब्राइल झाल यूली जब अविंगी कर दो कर दो कर दो अपने भाईयों को बचाना मेरा फर्ज है और उन्हें पकड़ने वालों को मारना मज़ा उन्होंने मेरे आद्मियों को जहां भी कैद करते रखा है मैं पता लगा लूँगा हम साथ लडएंगे और हमें साथ मरने का भी कोई डर नहीं है अपने भाईयों को बचाना मेरा फर्ज है और उन्हें पक वो हमेशा तो उन बॉर्डर्स के पीछे चिपकर नहीं रह सकते मैं अपने आद्मियों को ढूंट कर ही दम लूँगा चाहे कैम्प में उनकी पूरी आमी ही क्यों न हो कर दो कर दो कर दो कर दो एकर सकते तो कर दो काहा है